उत्तर प्रदेश चुनाव को देखते हुए लगातार जो हमारी चुनावी यात्रा है वो उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों में जाकर के उत्तर प्रदेश चुनाव में माहौल क्या है और उत्तर प्रदेश का इस बार का मुखिया कौन होगा, ये जानने की कोशिश की जा रही है। उसी कड़ी में आज हम पहुंचे हैं गोरखनाथ धाम गोरखपुर, और जहां पर पिपराइच विधानसभा सीट है, बहुत ही अहम विधानसभा सीट है। अब से थोड़ी देर पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहां पर आए हुए थे और उन्होंने यहां से जो बीजेपी प्रत्याशी हैं मौजूदा विधायक महेंद्र पाल सिंह जी के लिए वोट मांगा है, जनसभा को संबोधित किया और ये कहा है कि बीजेपी की जो नीतियां रही हैं, बीजेपी के जो लक्ष्य रहे हैं, उन्हीं लक्ष्य पर हम एक बार फिर से काम करेंगे। अगर पाँच साल का जो कार्यकाल हमारा बीता है उसके बाद फिर से अगर हमें मौका मिलता है तो। महेंद्र पाल जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है प्राइम टीवी पर। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी मुख्यमंत्री जी आए थे, उन्होंने कई सारी बातें कही और ये बताया कि आपने बीते पाँच साल में कितना बेहतर काम किया है इस विधानसभा में, लेकिन अभी और कौन-कौन सी वो प्रमुख चुनौतियां हैं जो अब जनता आपसे बता रही है कि ये काम नहीं हुआ और उन कामों को करने के लिए आप उनसे कह रहे हैं कि भैया हम एक बार फिर से जिता दो, हम वो काम कर देंगे।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि 2017 के पहले पिपराइच विधानसभा या यूँ कह लीजिए पूरा पूर्वांचल बहुत ही उपेक्षित रहा है। बहुजन समाज की भी पार्टी रही है और समाजवादी पार्टी भी रही है सत्ता में, लेकिन उन्होंने पूर्वांचल का ध्यान नहीं दिया और ख़ास करके उनके तो विकास केवल तीन चार जिलों में, जैसे सैफई हो गया, इटावा हो गया, यानी उनके जो अपने परिवारवादी लोग थे, समाजवादी नहीं, क्योंकि समाजवाद का नारा तो फिर बहुत व्यापक हो जाता है, उसमें सभी समाज के लोग आने चाहिए, लेकिन इनका केवल परिवारवाद, यानी इनके परिवार के जहाँ जहाँ लोग सांसद थे, विधायक थे, उन जिलों को अगर आप छोड़ दें तो इन लोगों ने विकास नहीं किया। इन लोगों ने सत्ता को केवल सुख का साधन बनाया। सत्ता में आकर के किस तरह से हमें अपनी जेब भरनी है, इन्हें गरीब जनता के हितों की चिंता नहीं, इन्हें विकास की चिंता नहीं, इन्हें समाज की सुरक्षा की चिंता नहीं। जितना हो सकता था गुंडा राज, भ्रष्टाचार सारे इन्होंने किए। लेकिन जब 2017 में जब उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी और जब प्रदेश के मुखिया एक पीठाधीश्वर, मैंने अभी अपने भाषण में कहा भी कि एक योगी जब कर्मयोगी के रूप में बन करके जब प्रदेश की बागडोर संभालता है तो आपने देखा होगा कि ये 2017 से 2022 का कार्यकाल पूर्वांचल नहीं, पूर्वांचल तो उपेक्षित था तो स्वाभाविक है कि काम होंगे, लेकिन पूर्वांचल ही नहीं पूरे उत्तर प्रदेश का जो विकास हुआ है। और मैं ये कह सकता हूँ कि ये पाँच साल योगी आदित्यनाथ जी के जो स्वर्णिम काल रहे हैं, ये जनता उस पर विश्वास करके 2022 से 2027 पुनः योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए तैयार है। नंबर एक।
ठीक है, मैं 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 एक चीज़ कह रहा था, अखिलेश यादव लगातार अभी थोड़ी देर पहले वो भी इसी विधानसभा में थे, घूम रहे थे, उन्होंने भी जनसभा की है।
नंबर दो,
उन्होंने ये कहा है कि बीजेपी के जो नेता हैं उनकी जो भाषा है वो सही नहीं है और आ, कहीं ना कहीं पूरे चुनाव को वो किसी और रूप में लाने की कोशिश कर रहे हैं, जनता के सामने परोसने की कोशिश।
मैं मैं आपको बताऊं, आज दो एक हमारे जो मुख्यमंत्री हैं उनकी सभा थी और मैं आपके प्राइम जो टीवी है मैं मैं उनको चैलेंज कर रहा हूं उनके लोगों के बारे में, और एक उनकी सभा जंगल डुमई नंबर दो में हुई। मैं पूछना चाहता हूं कि हमारे वहाँ भी हमने तो रोड नहीं जाम किया, मैंने हमारे कार्यकर्ता इतने सभ्य हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता होते, कभी हमारे नेचर में ये नहीं होता है कि हम आम जन मानस को ठेस पहुंचाएं। मैंने एसएसपी को फ़ोन किया, मैंने एसओ को फ़ोन किया कि महोदय वहाँ इतनी जगह है, वो सड़क पर पुल पर गाड़ियाँ खड़ी करके उस सड़क को जाम करके आम जनमानस को जाने से रोकना और रोक करके अपने वो भीड़ को एहसास कराना, ये जो आपको पिपराइच विधानसभा के इस जो तीन सौ इक्कीस विधानसभा है, इस जीतपुर बाजार की मैं बात करूं तो इस विधानसभा से बाहर बाहरी कुछ हमारे एक दो जो दो चार शुभेच्छु होंगे, उनके अलावा यहाँ पर जितने लोग हैं, आप किसी से भी अपना कैमरा घुमा करके बात कर लीजिए, सारे के सारे पिपराइच विधानसभा के ही निवासी और ख़ास करके इस बालापार टिकरिया रोड के लोग हैं। और उनकी सभा की अगर मैं बात करूँ ना तो गोरखपुर, देवरिया, बस्ती, आजमगढ़, मैं आपको बता दूं कि समाजवादी पार्टी जितने ये तत्व है ना अराजक तत्व, सारे के सारे पहुंचे होंगे। मैं देखने तो नहीं गया था, लेकिन मेरे अंदर पूरा आत्मविश्वास है और मैं पूरे आत्मविश्वास के साथ कह सकता हूं कि पूरे वो सारे गुंडा माफिया जो चाह रहे हैं कि किस तरह से समाजवादी पार्टी की सरकार आए, लेकिन जनता उसको कामयाब नहीं होने देगी। और हम लोगों ने यही यही कार्यक्रम हुए, मैं वही बता रहा हूँ, जैसे आप कहें ना कि वो बड़े ये होते हैं, लेकिन अब देखिए यही कार्यक्रम हुए, यही आप देख लीजिए कि किस तरह से। मैंने कहा एसओ से आप रास्ता खाली कराइए, जगह पर्याप्त है, गाड़ी लोग साइड में खड़ी करें, सड़क पर आप रोक रहे हैं और जाम कर रहे हैं, आवागमन में असुविधा हो रही है, हमारे लोग भी सभा में आ रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें तो कौन सभ्य है कौन असभ्य है ये जनता ये जानती है और जान चुकी है।
अच्छा, वो ये भी कह रहे हैं कि इस विधानसभा से नेतृत्व करने वाले यानी आप, आपने इस विधानसभा में जो सड़क है उस पर बिल्कुल भी काम नहीं किया, सड़कों पर कोई काम नहीं हुआ या फिर बिजली को लेकर हो गया या अन्य चीज़ों को लेकर के हो गया, इन चीज़ों पर उन्होंने कहा कि कोई भी काम नहीं हुआ।
पता नहीं, मैं मुझे मुझे ये नहीं लगता है कि कैसे आप लोग अगर ऐसी बात सुन लीजिए, नहीं मैं देखिए सवाल पूछ रहे हैं, जो इस तरह की बात करे ना उसको उसी सड़क पर पटक के मारना चाहिए कि जिस सड़क पर वो खड़ा है ना, जहां वो सभा किया है उसी उसी सड़क को सात मीटर चौड़ीकरण हुआ है।
कितनी सच्चाई है? नहीं, मैं तो सवाल पूछ रहा हूँ।
ये पूरे पिपराइच विधानसभा में जो इस तरह की भाषा का प्रयोग करता है कि पिपराइच विधानसभा में सड़क नहीं बना, तो ये मैं पूछना चाहता हूँ, बहुजन समाज पार्टी ने चीनी मिल को बेच दिया था। ये सत्ता में आए, बनाने का काम नहीं किए, उसके स्क्रैप को बेचे। और लेकिन 2017 में जब योगी जी आए, कितना बड़ा कलेजा, जो मोदी जी ने कहा कि मेरा छप्पन इंच का, तो योगी जी का भी छप्पन इंच का सीना, कितना बड़ा कलेजा कि जहां छियासी लाख किसानों का छत्तीस हज़ार करोड़ का कर्जा माफ किए, वहीं पर पूर्वांचल की दो चीनी मिलें मुंडेरवा और पिपराइच 600 करोड़ रुपए पहली कैबिनेट की बैठक में कोई मुख्यमंत्री अगर देने का कार्य किया है तो उत्तर प्रदेश का योगी आदित्यनाथ जी। अब आप कल्पना करिए कि इस पिपराइच इस पिपराइच विधानसभा में तीन सौ पचासी किलोमीटर, मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ, अगर इसमें एक किलोमीटर भी सड़क कम हो जाए ना तो मैं चैलेंज करता हूँ। तीन सौ पचासी किलोमीटर, जिसमें एक सौ पच्चीस किलोमीटर सड़क चौड़ीकरण, दो सौ साठ किलोमीटर नई सड़क। मैं पूछना चाहता हूँ अखिलेश यादव से कि कहाँ थे, इनकी भी समाजवादी पार्टी सत्रह के पहले तो थी ना। ये सड़कें अगर बनी होती, यहीं अगल बगल में देख लीजिए जहाँ आप खड़े हैं, यहीं अगल बगल में हमने कम से कम दस से बारह किलोमीटर सड़कें बनाई हैं। यहाँ जनता गवाह है, पूछ लीजिए आप, पूछ लीजिए। और मैं आपको बताऊं कि ये वही सड़क बनी है जिस सड़क को दो हज़ार पाँच छः में जब मैं प्रमुख था, मैं इन सारी सड़कों का मैं सोलिंग कराया और फिर इसके बाद उन्हीं सड़कों को हमने पिच कराया। इनके ये एक मिनट, ये ये जो है पूरी बात होने दीजिए भाई, आप समय जितना ले लीजिए, समय है हमारे पास। मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम समाप्त हुआ, समय है, मैं आपको पूरा बाइट दूंगा। ये इनको जो है, इनको भी जनता ने समर्थन दिया, प्यार दिया, सहयोग दिया, पूरा अपने जनता के विश्वास पर कि भाई आप युवा हैं, काम करेंगे। लेकिन मैं ये पूछ रहा हूँ कि जिस विधानसभा में दो सौ साठ किलोमीटर नई सड़क बनी हो, आप ये मान सकते हैं कि उस विधानसभा में कभी कोई सड़क ये सत्तर साल में, और हम जब आते हैं दो हज़ार सत्रह में इतनी सड़कें बनी। मैं मैंने मुख्यमंत्री जी के मन से बोला तो ये ये सड़कें तो यहीं बनी हैं। दूसरा, चीनी मिल आपके सामने है। तीसरा, और मैं आपको बताऊं, यही आपका नूरुद्दीन चक संझाई है, उनके समाज के लोग भी उसमें काफ़ी तादाद में रहते हैं। और उस पीपे के पुल की डिमांड थी, वो बहुत बड़ा पुल नहीं था, वो मुश्किल से साठ सत्तर लाख रुपए का वो काम था। लेकिन लगभग वहाँ के किसान कहते थे कि हम लोगों को मई महीने में नदी के उस पार जाना पड़ता है, कि एक व्यवस्था हो जाती पीपे का पुल, ताकि हमको दिक्कत न होती। नहीं ये लोग बनाए। जब मैं प्रमुख था तो महाराज जी हमको बुलाए, कहे कि इसकी कोई व्यवस्था करो, तो हम लोगों ने बांस बल्ली लगा करके लोगों के लिए, भाई चलिए आप लोग जाइए आइए। लेकिन देखिए दो हज़ार सत्रह में जैसे ही हम लोग बने, पब्लिक कोई हम लोगों से कहने के लिए नहीं आई। हमारे कार्यकर्ताओं ने कहा <clears throat> कि अब वो पीपा का पुल बनना चाहिए। पीपा का पुल बन गया, जनता को समर्पित हो गया। कोलुआ घाट का पुल उन्नीस सौ छियानवे ब्रह्मलीन महंत अवैद्यनाथ जी महाराज के द्वारा जनता को वचन दिया जाता, दिया गया कि हम इस पुल को बनाएंगे, लेकिन वो पुल नहीं बन पाया, क्योंकि जो सरकारें थीं उत्तर प्रदेश में उनकी विचारधारा विकास परक नहीं थी, विनाश के तरफ थी। वो पुल नहीं बना। पुल कब बना? 2017 में, यानी छियानवे, करीब 21 साल बाद 21 करोड़ रुपए की लागत से वो पुल बना। और वहीं पर बगल में फैलावा है, फैलावा घाट है, उस पर 48 करोड़ रुपया माननीय मुख्यमंत्री जी ने वित्तीय स्वीकृति के लिए भेजा है। वो वित्तीय स्वीकृति हो भी चुकी है और सरकार का गठन होने के बाद वो भी पुल बनेगा। आईटीआई बन गया, इसको हम सब माननीय मुख्यमंत्री जी के सहयोग से कराने का कार्य करेंगे। जितनी सड़कें बची हैं उन सड़कों को भी बनाने का कार्य करेंगे। और आगे मैं यही कहूँगा कि अपनी देवतुल्य जनता से एक बार पुनः योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने और पिपराइच विधानसभा से हमें आशीर्वाद देकर के विधानसभा में भेजने का कार्य करें।
तो पिपराइच विधानसभा पर आज यहीं पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपनी जनसभा करी है और इससे थोड़ी दूर पर ही अखिलेश यादव ने अपनी जनसभा करी है। और जिस तरह से साफ तौर पर यहाँ के जो मौजूदा विधायक हैं महेंद्र पाल सिंह, इनका साफ तौर पर कहना है कि बीते पाँच साल में हमने जो बेहतर काम किया है उन कामों को जनता जानती है और उसी के ही मुद्दे पर जनता इस बार फिर से वोट देकर बीजेपी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनाने वाली है। कैमरा पर्सन शुभम प्रसाद, मैं नितिन, prime TV.